Hello everyone, welcome back to the channel. Top 1000 MCQ series का आज डे सेवन है, जिसमें हम 100 नए प्रश्न डिस्कस करेंगे। तो आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एग्जाम से पहले सारे वीडियोस को देख के जाइएगा, यहाँ से प्रश्न आपको देखने को मिलेगा। तो बिना डिले किए आज का वीडियो शुरू करते हैं और आते हैं पहले प्रश्न पे। निम्नलिखित का मिलान करें, मैच द फॉलोइंग। दिया गया है एम एस एक्सेल 365 विकल्प चिन्ह और यहाँ पे अर्थ यानी कि मीनिंग दिया गया है। अब बताइए कि इन आइकन का यूज हम किस लिए करते हैं। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ में से करेक्ट आंसर क्या होगा, एक बार आप गेस कीजिए। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर बनेगा फोर्थ, यानी कि ये वाले आइकन का यूज हम करते हैं फाइंड एंड सेलेक्ट के लिए। बी, इसका यूज किया जाता है ब्रेक्स के लिए। सी, इस आइकन का यूज होता है सॉर्ट एंड फिल्टर के लिए। और डी वाले आइकन का यूज किया जाता है थीम्स के लिए। अब एग्जाम में इस टाइप के प्रश्न आपको देखने को मिलते हैं, तो इन्हें आप याद कैसे रखेंगे? तो एग्जाम से एक दो दिन पहले आपको क्या करना है, सारे एप्लीकेशन को ओपन करना है, जैसे कि वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट, और सभी टैब में जाना है और आइकन्स जो दिए रहते हैं उन्हें ध्यान से देखना है कि इनका यूज किस लिए किया जाता है। तो इस तरीके से आप एग्जाम में अच्छे स्कोर कर पाएंगे। आगे बढ़ते हैं। दी गई छवि में कौन सी सूची शैली मौजूद है? The given image which list style present. यहाँ पे आप देख सकते हैं एक इमेज दी गई है। ये जो आप डॉट डॉट देख रहे हैं ना, ये कौन से लिस्ट स्टाइल के अंतर्गत आती है, ये आपको बताना है। तो दिया जाता है number list, multi level list, C है बुलेट लिस्ट, डी है इनमें से कोई भी नहीं। तो आंसर क्या बनेगा? बुलेट सूची, इसे बुलेट लिस्ट कहते हैं इस वाले आइकन को। तो आप देखिएगा कि बुलेट्स एंड नंबरिंग का ऑप्शन होता है, जब भी हम कोई पैराग्राफ टाइप करते हैं तो इनका सिलेक्शन कर सकते हैं। तो इस टाइप के जो आपको डॉट डॉट टिक का सिंबल दिखता है, इन्हें बुलेट्स लिस्ट कहते हैं। नंबर लिस्ट में ये सारे आ जाते हैं, तो इन्हें आप ध्यान से देख लीजिए। दिए गए दस्तावेज में कितने ड्रॉप कैप हैं? How many drop cap in given document. तो यहाँ पे एक डॉक्यूमेंट दिया गया है जिसमें दो पैराग्राफ लिखे गए हैं। ड्रॉप कैप कितने दिए गए हैं? तो आंसर बनेगा बी, दो। दो ड्रॉप कैप दिए गए हैं। अब ड्रॉप कैप क्या होता है? किसी भी पैराग्राफ का फर्स्ट कैरेक्टर जो बड़े साइज में होता है उसी को ड्रॉप कैप कहते हैं। तो पहले पैराग्राफ का ड्रॉप कैप एल है और दूसरे का आई।
एम एस एक्सेल 365 में वर्कशीट के नामकरण और प्रबंधन के लिए निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है? तो पहला दिया गया है, आप वर्कशीट का नाम बदलने के लिए फॉर्मेट मेन्यू का उपयोग कर सकते हैं। दूसरा है, वर्कशीट का नाम किसी संख्या से शुरू हो सकता है। तीसरा है, नई वर्कशीट का डिफ़ॉल्ट नाम सीट वन, सीट टू आदि है। फोर्थ है, आप वर्कशीट को अलग-अलग करने के लिए सीट टैब को रंगीन कर सकते हैं। अब बताइए ए, बी, सी और डी में से करेक्ट आंसर क्या होगा? डी, केवल फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ। यानी कि आप वर्कशीट का नेम बदलने के लिए फॉर्मेट मेन्यू का यूज़ कर सकते हैं। वर्कशीट का नाम किसी संख्या यानी कि नंबर से शुरू हो सकता है। नई वर्कशीट का डिफ़ॉल्ट नाम सीट वन, सीट टू दिया जाता है। इसे आप अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं, लेकिन डिफ़ॉल्ट यही होता है। फोर्थ है, आप वर्कशीट को अलग-अलग करने के लिए सीट टैब को रंगीन यानी कि कलरफुल कर सकते हैं। तो ये भी बिल्कुल पॉसिबल है, आप जो भी सीट होता है उसे कलरफुल बना सकते हैं। एम एस एक्सेल 365 में शॉर्टकट और वर्कशीट नामों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य सत्य यानी कि सही हैं? पहला है, नई वर्कशीट डालने का शॉर्टकट शिफ्ट प्लस एफ इलेवन है। अभी आप देखिएगा लेटेस्ट जो भी एक्सेल का वर्जन है उसमें डिफ़ॉल्ट रूप से आपको एक सीट दी जाती है। अगर आप दूसरा तीसरा सीट इंसर्ट करना चाहते हैं तो शॉर्टकट शिफ्ट प्लस एफ इलेवन का यूज़ कर सकते हैं। दूसरा विकल्प है, वर्कशीट नाम की अधिकतम लंबाई 31 अक्षर हो सकती है, यानी कि सीट वन डिफ़ॉल्ट नेम होता है, उस नेम को अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो 31 अक्षर हो सकता है, यानी कि 31 कैरेक्टर्स का नेम का लेंथ हो सकता है। तीसरा है, वर्कशीट का नाम बदलने का शॉर्टकट एफ टू है। और फोर्थ है, वर्कशीट का नाम रिक्त हो सकता है। अब बताइए सही उत्तर क्या होगा? तो आंसर बनेगा डी, केवल वन और टू, यानी कि नई वर्कशीट इंसर्ट करने का शॉर्टकट शिफ्ट प्लस एफ इलेवन होता है, ये सही है। वर्कशीट का नाम अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो 31 कैरेक्टर्स का हो सकता है। वर्कशीट का नाम बदलने का शॉर्टकट एफ टू ये नहीं होता है। एफ टू का यूज़ हम फाइल और फोल्डर को रीनेम करने के लिए, एक्सेल में सेल को एडिट करने के लिए करते हैं, ना कि सीट के नेम को बदलने के लिए। फोर्थ है, वर्कशीट का नेम रिक्त हो सकता है, तो रिक्त यानी कि ब्लैंक, खाली, तो खाली नहीं हो सकता है, डिफ़ॉल्ट सीट वन रहता है, आप उसे चेंज करेंगे, चेंज करना चाहते हैं तो कोई ना कोई आपको नेम देना होगा, आप उसे खाली छोड़ नहीं सकते हैं।
कंप्यूटर से किसी फाइल या फोल्डर को स्थायी रूप से हटाने के लिए हम उपयोग करते हैं। अगर आप अपने सिस्टम से किसी फाइल या फोल्डर को हमेशा के लिए हटाना चाहते हैं तो किसका यूज़ करेंगे? तो आंसर होगा C, shift plus delete. Shift plus delete का यूज़ हम जब करते हैं तो कोई भी फाइल या फोल्डर हमारे सिस्टम से हमेशा के लिए डिलीट हो जाता है, रिसाइकल बिन में नहीं जाता है। तो ये आप याद रखिएगा। अपने डेस्कटॉप को लॉक करने की शॉर्टकट की कौन सी है? अगर आप डेस्कटॉप को लॉक करना चाहते हैं तो इसके लिए शॉर्टकट कुंजी कौन सी दी गई है? तो आंसर बनेगा C, window key plus L. Control plus zero का क्या कार्य है? What is the function of control plus zero? तो इसका यूज हम करते हैं सिलेक्टेड कॉलम को हाइड करने के लिए। कंट्रोल प्लस नाइन का क्या कार्य है? अब बताइए what is the function of control plus nine? तो कंट्रोल नाइन का एक्सेल में यूज होता है सिलेक्टेड रो को हाइड करने के लिए। विंडोज़ 10 सिस्टम में ओपन एप्लीकेशन के बीच स्विच करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कीबोर्ड शॉर्टकट इस्तेमाल किया जाता है? विंडोज़ 10 में अगर आपने एक से अधिक एप्लीकेशन को ओपन करके रखा है तो एक से दूसरे में स्विच करने के लिए यानी कि जाने के लिए आप कौन सा शॉर्टकट कुंजी इस्तेमाल करते हैं? आंसर बनेगा A, alt plus tab key. Alt tab key का यूज़ करके आप एक एप्लीकेशन से दूसरे में जंप कर सकते हैं। अब यहाँ पे इन सभी का यूज़ देखिए तो अल्ट टैब का यूज़ होता है कीबोर्ड शॉर्टकट का सबसे अधिक उपयोग विंडोज़ 10 में ओपन प्रोग्रामों के बीच स्विच करने के लिए किया जाता है। अल्ट प्लस एस का कीबोर्ड शॉर्टकट का यूज़ पावर पॉइंट में स्लाइड शो सेटिंग को खोलने के लिए किया जाता है। कंट्रोल एस दबाने से माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में वर्तमान दस्तावेज सेव किया जाता है। कंट्रोल टैब कीबोर्ड शॉर्टकट का इस्तेमाल ब्राउज़र में ओपन टैब के बीच स्विच करने के लिए किया जाता है। अगर आपने ब्राउज़र पे एक से अधिक टैब खोल के रखा है तो एक से दूसरे टैब में आप कंट्रोल टैब की मदद से जंप कर सकते हैं। एम एस वर्ड 2010 में पेस्ट स्पेशल डायलॉग बॉक्स खोलने के लिए निम्नलिखित में से किस कीबोर्ड शॉर्टकट का उपयोग किया जाता है? बताइए। आपको पेस्ट स्पेशल डायलॉग बॉक्स खोलना है एम एस वर्ड 2010 में, तो कौन सी कीबोर्ड शॉर्टकट का यूज़ करेंगे? आंसर होगा A, control plus alt plus V.
एम एस वर्ड 2010 में keyboard shortcut control plus E की मदद से निम्नलिखित में से कौन सा टेक्स्ट फॉर्मेटिंग कार्य प्राप्त किया जाता है? तो आंसर बनेगा डी, अलाइन सेंटर। यहाँ पे आपको शॉर्टकट दिया गया है कंट्रोल प्लस ई। बताना क्या है कि इस कीबोर्ड शॉर्टकट का यूज करके आप टेक्स्ट फॉर्मेटिंग के कौन सा काम कर सकते हैं, तो आंसर बनेगा अलाइन सेंटर। अब यही सेम क्वेश्चन एग्जाम में आपसे इस तरीके से भी पूछ सकता है। एम एस ऑफिस सॉफ्टवेयर में लाइन या टेक्स्ट के सेंट्रल अलाइनमेंट के लिए शॉर्टकट की क्या है? तो आंसर क्या बनेगा? कंट्रोल प्लस ई। तो आपको याद क्या रखना है कि कंट्रोल ई का यूज हम करते हैं सेंटर के लिए। अब एग्जाम में क्वेश्चन किसी भी तरीके से पूछे, आंसर आप आसानी से बता पाएंगे। रीडू के लिए मानक विंडोज कीबोर्ड में शॉर्टकट की का संयोजन क्या है? यानी कि रीडू के लिए हम कीबोर्ड शॉर्टकट कौन सा इस्तेमाल करते हैं? तो आंसर होगा कंट्रोल प्लस वाई। तो कंट्रोल वाई से होता है रीडू, अंडू के लिए यूज होता है कंट्रोल प्लस जेड। पावर पॉइंट में नई स्लाइड जोड़ने के लिए शॉर्टकट डैश है। कौन सी शॉर्टकट है जिसका यूज करके हम पावर पॉइंट में एक नई स्लाइड ऐड कर सकते हैं? तो आंसर होगा डी, कंट्रोल प्लस एम। अब यहाँ पे हम टॉप टेन पावर पॉइंट की शॉर्टकट की देखेंगे जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। पहला, कंट्रोल प्लस जी आइटम को समूहीकृत यानी कि ग्रुप करने के लिए यूज होता है। कंट्रोल क्यू किसी प्रेजेंटेशन को सेव और बंद करने के लिए इस्तेमाल होता है। कंट्रोल ई टेक्स्ट को सेंटर अलाइन करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। Control plus shift plus less than इसका इस्तेमाल होता है टेक्स्ट का आकार कम करने के लिए, यानी कि टेक्स्ट के साइज को घटाने के लिए। कंट्रोल प्लस अप किसी स्लाइड को ऊपर ले जाने के लिए इस्तेमाल होता है, यानी कि आपका स्लाइड आपके पावर पॉइंट में टेन स्लाइड है, आप फाइव नंबर वाले स्लाइड पे हैं। अब उस स्लाइड को अगर आप चौथे या तीसरे प्लेस में ले जाना चाहते हैं तो control up keyboard shortcut use करके देखिएगा, आपकी स्लाइड एक एक करके ऊपर बढ़ेगी। शिफ्ट प्लस फाइव वर्तमान स्लाइड से प्रेजेंटेशन मोड प्रारंभ करने के लिए इस्तेमाल होती है। पावर पॉइंट में प्रेजेंटेशन स्टार्ट करने के लिए हम एफ फाइव शॉर्टकट का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन अगर आप करेंट स्लाइड से प्रेजेंटेशन स्टार्ट करना चाहते हैं तो शिफ्ट प्लस एफ फाइव यूज़ करना पड़ेगा। कंट्रोल एन एक नया प्रेजेंटेशन बनाने के लिए यूज़ होता है। कंट्रोल एम एक नई स्लाइड इंसर्ट करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। कंट्रोल डी स्लाइड को डुप्लीकेट करने के लिए यूज़ किया जाता है। और लास्ट है कंट्रोल के, एक लिंक इंसर्ट करने के लिए करते हैं।
आगे बढ़िए, कौन सी एसक्यूएल कमांड का उपयोग बनाई गई टेबल की संरचना को संशोधित करने में किया जाता है? Which of the SQL command is used to change the structure of a table after it has been created? तो इसके लिए हम अल्टर एसक्यूएल कमांड का यूज़ करते हैं। अब इन सभी को हम एक बार डिटेल में देख लेते हैं क्योंकि यहाँ से प्रश्न आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। अल्टर कमांड का उपयोग डेटाबेस में किसी तालिका की संरचना यानी कि टेबल के स्ट्रक्चर को संशोधित यानी कि मॉडिफाई करने के लिए किया जाता है। यह आपको तालिका में कॉलम जोड़ने, हटाने या संशोधित करने की अनुमति देता है। तालिका बनाने के बाद यानी कि टेबल क्रिएट करने के बाद डेटाबेस, डेटाबेस स्कीमा में परिवर्तन के लिए हम अल्टर कमांड का यूज़ करते हैं। अपडेट कमांड का उपयोग तालिका के डेटा को संशोधित करने के लिए किया जाता है, ना कि उसकी स्ट्रक्चर को। ड्रॉप कमांड का उपयोग किसी तालिका या डेटाबेस को हटाने के लिए किया जाता है। अगर एग्जाम में पूछेगा कि किस कमांड का यूज़ टेबल या डेटाबेस को डिलीट करने के लिए करते हैं तो आंसर क्या होगा? ड्रॉप कमांड। फिर है टर्नकेट कमांड, तालिका से सभी रोज को हटा देता है लेकिन तालिका को नहीं हटाता है। तो इन सभी का यूज़ आप याद रखिएगा। पावर पॉइंट प्रस्तुति या प्रेजेंटेशन को समाप्त करने के लिए निम्नलिखित में से किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है? तो हमने देखा कि F5 से पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन शुरू करते हैं, शिफ्ट प्लस F5 से करंट स्लाइड से पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन शुरू करते हैं। अब आपको पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन जो हो रहा है उसे बंद करना है, तो इसके लिए शॉर्टकट कुंजी स्केप की यूज होती है, तो याद रखिएगा। गूगल क्रोम में टैब कुंजी का उपयोग करके आगे बढ़ने के लिए निम्न में से कौन सी शॉर्टकट कुंजियों का उपयोग किया जाता है? सही उत्तर होगा कंट्रोल प्लस टैब। तो गूगल क्रोम में कंट्रोल प्लस टैब कुंजी का उपयोग करके आप आगे बढ़ सकते हैं। F7 की आमतौर पर माइक्रोसॉफ्ट प्रोग्राम जैसे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, आउटलुक आदि में किसके लिए उपयोग की जाती है? सही उत्तर होगा बी, स्पेलिंग और ग्रामर की जांच करने के लिए। तो स्पेलिंग और ग्रामर की जांच करने के लिए माइक्रोसॉफ्ट प्रोग्राम जैसे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, आउटलुक आदि में हम F7 की का यूज़ करते हैं। फाइल्स और फोल्डर्स को रीनेम करने के लिए F2 का यूज़ होता है। हेल्प मेन्यू को ओपन करने के लिए F1 का इस्तेमाल करते हैं। अब यहाँ पे हम कुछ एडिशनल शॉर्टकट की देखते हैं।
शिफ्ट प्लस एफ सेवन का यूज़ होता है थिसोरस कमांड को सेलेक्ट करने के लिए। कंट्रोल प्लस एफ सेवन का यूज़ होता है मूव कमांड को सिलेक्ट करने के लिए। अल्ट प्लस एफ सेवन का यूज़ होता है अगली गलत स्पेलिंग और ग्रामर संबंधी त्रुटि यानी कि एरर को पता लगाने के लिए। वर्ड में आप डैश के साथ बुलेट बना सकते हैं। दिया गया है ए नंबर, बी रोमन अंक, सी अक्षर, डी है उपरोक्त के सभी। तो सही उत्तर क्या होगा? डी। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में हम इन सभी के साथ बुलेट क्रिएट कर सकते हैं। हमने आपको स्टार्टिंग में प्रैक्टिकल भी दिखाया है। एमएस वर्ड में सामग्री की तालिका समूह डैश रिबन के अंतर्गत उपलब्ध है। सामग्री की तालिका मतलब क्या है? टेबल ऑफ कंटेंट्स। तो ये ग्रुप आपको मिलता है रेफरेंसेस टैब में। पहचाने कि निम्नलिखित कथन सही है या गलत। तो पहला दिया गया है, यदि सेल सी फाइव में मान 25 है और सेल सी सिक्स में मान 5 है और यदि सी सेवन में सूत्र यानी कि formula equal to C five divided by C six है तो सी सेवन में मान 5 होगा। क्या कह रहा है? सी फाइव में 25 दिया गया है और सेल सी सिक्स में 5 दिया गया है। आपको सी सेवन में फॉर्मूला ये वाला अप्लाई करना है, यानी कि आप 25 को 5 से डिवाइड करेंगे तो सी सेवन में 5 आंसर आएगा। तो ये बिल्कुल सही दिया गया है। दूसरा देखिए, एम एस एक्सेल 365 में काउंट इफ फंक्शन किसी श्रेणी में यानी कि रेंज में उन कक्षों की संख्या गिनता है जो एकल शर्त को पूरा करते हैं। काउंट इफ फंक्शन काउंट करता है number of cells in a range जो सेटिस्फाई करते हैं सिंगल कंडीशन को, तो ये भी बिल्कुल सही है। तीसरा है एम एस एक्सेल 365 में भागों का संपूर्ण से संबंध दर्शाने के लिए पाई चार्ट का उपयोग किया जाता है, तो ये भी सही दिया गया है। तो correct answer A, B, C और डी में से क्या होगा? सी। फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड तीनों सही है। आंकड़ों के स्थानांतरण की प्रक्रिया में निम्नलिखित में से किसका प्रयोग सिग्नल को सशक्त बनाने के लिए किया जाता है? सही उत्तर बनेगा सी, रिपीटर का यूज हम करते हैं डेटा ट्रांसफर प्रोसेस में सिग्नल्स को सशक्त बनाने के लिए।
एम एस वर्ड 365 में जब हम मिनी टूल बार जो उन टेबल सेल, रो या कॉलम में राइट क्लिक करने से प्रदर्शित होता है जिन्हें आप डिलीट करना चाहते हो, में डिलीट विकल्प पर क्लिक करते हैं तो निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प उपलब्ध नहीं होता है? तो आपको दिया गया है delete rows, delete columns, delete cells और डी है डिलीट पेजेस। तो सही उत्तर होगा डी, डिलीट पेजेस। इसे और आसानी से समझते हैं तो यहाँ पे आइए, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में अगर आपको टेबल इंसर्ट करना है तो इंसर्ट टैब में जाके यहाँ से टेबल इंसर्ट कर सकते हैं। तो हमने एक टेबल इंसर्ट कर दिया है। अब आपको क्या करना है, अगर हम इस टेबल को डिलीट करना चाहते हैं तो लेआउट टैब में क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे जब आप डिलीट पे क्लिक करते हैं तो आप देखिए डिलीट सेल्स का विकल्प आपको दिया गया है, delete columns, delete row, delete table, यानी कि आप पूरा टेबल भी डिलीट कर सकते हैं, लेकिन डिलीट पेजेस का विकल्प नहीं दिया गया है, यानी कि टेबल का रिलेशन पेज से नहीं होता है। एम एस वर्ड में डैश मेन्यू सिटेशंस और बिब्लियोग्राफी इंसर्ट करने की अनुमति देता है। तो अगर आपको सिटेशंस और बिब्लियोग्राफी इंसर्ट करना है तो रेफरेंसेस टैब का यूज़ करना होगा। प्रैक्टिकल देखिए तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में ये है रेफरेंसेस टैब, यहाँ पे आपको सिटेशन इंसर्ट करने का विकल्प दिया गया है और यहाँ से बिब्लियोग्राफी भी इंसर्ट कर सकते हैं। आंकड़ों के स्थानांतरण की प्रक्रिया में निम्नलिखित में से किसका प्रयोग सिग्नल को सशक्त बनाने के लिए किया जाता है? तो ये प्रश्न यहाँ पे रिपीट हो रहा है, आंसर होगा सी, रिपीटर। अब देखिए रिपीटर का यूज क्या होता है, तो रिपीटर एक नेटवर्क डिवाइस है जिसका उपयोग डेटा ट्रांसफर प्रक्रिया में सिग्नल को मजबूत करने के लिए किया जाता है, क्योंकि वे नेटवर्क में लंबी दूरी की यात्रा करते हैं। फायरवॉल एक नेटवर्क सुरक्षा उपकरण है, यानी कि नेटवर्क सिक्योरिटी डिवाइस है जो पूर्व निर्धारित सुरक्षा नियमों के आधार पर इनकमिंग और आउटगोइंग नेटवर्क ट्रैफिक की निगरानी और नियंत्रण करता है। हब, हब एक बुनियादी नेटवर्किंग डिवाइस है जो एक लैन में कई डिवाइसेस को जोड़ता है, जिससे उन्हें एक दूसरे के साथ संचार करने की अनुमति मिलती है। स्विचिंग पैकेट, स्विचिंग प्रत्येक पैकेट में डेस्टिनेशन एड्रेस के आधार पर नेटवर्क के भीतर पैकेट को फॉरवर्ड करने की प्रक्रिया को रेफर करता है।
फायरवॉल द्वारा निम्नलिखित कार्य किए जाते हैं। तो यहाँ पे पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा दिया गया है। बताना है कि फायरवॉल के द्वारा कौन-कौन से काम किए जाते हैं। आईपी पैकेट को फिल्टर करता है फायरवॉल। दूसरा है किसी भाग के केवल विशिष्ट एवं विश्वसनीय आईपी एड्रेस को ओपन करने के लिए फायरवॉल यूज होता है। तीसरा है उपयोगकर्ता की गोपनीयता को सक्षम करने के लिए उपयोग किया जाता है, जिसे हम कहते हैं used to enable user privacy. चौथा है एनोनिमस सर्फिंग को सक्षम करने के लिए उपयोग किया जाता है। तो सही उत्तर क्या होगा ए, बी, सी और डी में से? बताइए। फायरवॉल का यूज या कह सकते हैं फायरवॉल के द्वारा कौन-कौन से काम किए जाते हैं? तो आंसर होगा ए, पहला और दूसरा सही है, यानी कि फायरवॉल आईपी पैकेट को फिल्टर करता है। फायरवॉल किसी भाग के केवल विशिष्ट एवं विश्वसनीय आईपी एड्रेस को ओपन करने के लिए यूज होता है, ये भी सही है। फायरवॉल का यूज यूजर की प्राइवेसी इनेबल करने के लिए नहीं होता है। एनोनिमस सर्फ, सर्फिंग को सक्षम करने के लिए भी हम फायरवॉल का यूज नहीं करते हैं। सूची वन को सूची टू से मैच कीजिए। तो यहाँ पे सूची वन में दिया गया है फायरवॉल के प्रकार, सूची टू में यूजर दिया गया है। अब बताइए किनका यूज किसके लिए करते हैं। तो नीचे दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर चुनिए। तो आंसर बनेगा सेकंड, यानी कि पहला का यूज होता है पैकेट फिल्टरिंग फायरवॉल। प्रत्येक इनकमिंग और आउटगोइंग आईपी पैकेट पर नियमों का एक सेट लागू करता है। बी है स्टेटफुल पैकेट इंस्पेक्शन फायरवॉल, इसका यूज होता है आउटबाउंड टीसीपी कनेक्शन की डायरेक्टरी बनाकर टीसीपी ट्रैफिक के नियमों को सशक्त करना। फिर है सी एप्लीकेशन लेवल गेटवे, इसका इस्तेमाल होता है, इसे एप्लीकेशन प्रॉक्सी भी कहा जाता है, जो पैकेट फिल्टर की तुलना में अधिक सुरक्षित होता है। और डी है सर्किट लेवल गेटवे, इसका यूज़ है ऐसी स्थिति में किया जाता है जहां सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर इंटरनल यूज़र पर भरोसा करते हैं। तो इन्हें आप एक बार फिर से रीड कीजिएगा, आपको ज़्यादा अच्छे से क्लियरिटी होगा। हम लोग आगे बढ़ेंगे। ट्विस्टेड पेयर केबल का आविष्कार किसने किया था? आंसर होगा ए अलेक्जेंडर ग्राहम बेल के द्वारा ट्विस्टेड पेयर केबल को इन्वेंट किया गया था। अर्पानेट को आधिकारिक तौर पर समाप्त कर दिया गया। ARPANET was officially ended in 1990, यानी कि 1990 में इसे खत्म किया गया।
IPv6 protocol किसके द्वारा विकसित किया गया था? इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन 6 IPv6 का फुल फॉर्म है। इसका डेवलपमेंट हुआ था इंटरनेट इंजीनियरिंग टास्क फोर्स, जिसे शॉर्ट में कहते हैं IETF के द्वारा। निम्नलिखित में से समस्त संग्रहण उपकरण हैं सिवाय all of the following are storage devices except, तो आंसर होगा प्रिंटर। प्रिंटर एक स्टोरेज डिवाइस नहीं है, ये एक आउटपुट डिवाइस है। CD drive, floppy disk drive, hard disk drive, ये सभी स्टोरेज डिवाइस है। कंप्यूटर में विंडो एक प्रकार का dash. Window in computer is a type of, तो विंडो किसका टाइप होता है? तो आंसर होगा ए, सॉफ्टवेयर का। अगर पूछता है कि विंडो किस टाइप का सॉफ्टवेयर है तो आंसर हो जाता सिस्टम सॉफ्टवेयर। इंटरनेट पर सर्वर से सूचना प्राप्त करने के कंप्यूटर के प्रोसेस का अर्थ निम्न में से कौन सा है? The process of a computer receiving information from a server on the internet is known as, तो आंसर होगा डी, डाउनलोडिंग कहते हैं। संचार नेटवर्क जिसका प्रयोग बड़ी संस्थाओं द्वारा प्रादेशिक, राष्ट्रीय और वैश्विक क्षेत्र में किया जाता है, क्या कहते हैं? आंसर होगा बी, वैन कहते हैं, वाइड एरिया नेटवर्क कहा जाता है। अब यही सेम प्रश्न एग्जाम में आपसे इस तरीके से भी पूछ सकता है, ध्यान से देखिए। निम्नलिखित में से किसके माध्यम से एक साथ कई लोकल एरिया नेटवर्क को कनेक्ट किया जाता है और सामान्य रूप से पूरे देश या दुनिया को इससे या इसमें शामिल किया जाता है? तो सही उत्तर क्या होगा? सी, वाइड एरिया नेटवर्क। इसका यूज पूरे देश या कह सकते हैं पूरे दुनिया के लिए किया जाता है। और लोकल एरिया नेटवर्क जो होता है ये एक कॉलेज, कैंपस, ऑफिस में इस्तेमाल होता है। वह कौन सा सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है जिसका उपयोग हम वेबसाइटों, वेब पेजेस और इंटरनेट फाइलों को खोलने के लिए कर सकते हैं? A software program we can use to find websites, web pages and internet files. तो आंसर होगा C, search engine. Search engine एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है जिसका यूज़ किया जाता है वेबसाइट, वेब पेजेस और इंटरनेट फाइल्स को ओपन करने के लिए। तो याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा सर्च इंजन नहीं है? सही उत्तर होगा सी, साइंस डायरेक्ट। ये एक सर्च इंजन नहीं है। गूगल, अल्टाविस्टा, ओरकुट ये सभी सर्च इंजन है।
बिंग सर्च इंजन डैश के स्वामित्व में है। तो बिंग सर्च इंजन जो है ये माइक्रोसॉफ्ट के स्वामित्व में है। निम्न में से कौन सा हार्डवेयर है, सॉफ्टवेयर नहीं? Which of the following is hardware not software? तो आंसर क्या होगा? डी, कंट्रोल यूनिट हार्डवेयर है, सॉफ्टवेयर नहीं है। Excel, printer driver, operating system, तो ये सभी सॉफ्टवेयर हैं। अब इन्हें हम यहाँ पे डिटेल में देखते हैं। कंट्रोल यूनिट एक हार्डवेयर कंपोनेंट है जो कंप्यूटर के सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट और सीपीयू का हिस्सा होती है और यह निर्देशों को निष्पादित करने का कार्य करती है, यानी कि इंस्ट्रक्शंस को एग्जीक्यूट करने का। अन्य विकल्प एक्सेल, प्रिंटर ड्राइवर और ऑपरेटिंग सिस्टम सभी सॉफ्टवेयर हैं। 10 लाख बाइट्स लगभग होती है। 1 मिलियन बाइट्स इज अप्रॉक्सीमेटली, तो आंसर होगा मेगाबाइट्स होता है। करेक्ट आंसर सी है। 1024 बाइट्स बराबर है, तो ये कितने के बराबर होता है? आंसर होगा डी, 1 के बी। कंप्यूटर का सबसे महत्वपूर्ण भाग है, the most important part of a computer is printer, disk, keyboard, CPU दिए गए हैं। ये सभी कंप्यूटर के इम्पॉर्टेंट पार्ट हैं, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट अगर पार्ट कहा जाता है तो सीपीयू है, क्योंकि सीपीयू कंप्यूटर का ब्रेन है। बिना सीपीयू के हमारा कंप्यूटर सिस्टम काम नहीं करता है। एक डिब्बा होता है, सीपीयू एक जो है प्रोसेसिंग डिवाइस है। तो ये सारी चीज़ें आप याद रख सकते हैं। देखिए बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है, वन जी बी इक्वल टू, बताइए वन जी बी इक्वल टू किसके बराबर है? तो आंसर क्या होगा? 1024 एम बी के। एक कंप्यूटर अपनी मूल ताकत डैश से प्राप्त करता है, तो ए शुद्धता यानी कि एक्यूरेसी, बी है स्पीड, सी है मेमोरी और डी है उपरोक्त सभी से। तो सही उत्तर डी होगा। एक कंप्यूटर अपनी मूल ताकत एक्यूरेसी, स्पीड, मेमोरी इन सभी से प्राप्त करता है। कौन सा सॉफ्टवेयर शब्द संसाधन में प्रयोग किया जाता है? Which one of the following software is used in the word processing? तो वर्ड प्रोसेसिंग के लिए page maker, word star, M S word, इन सभी का यूज होता है। तो आंसर डी होगा, ऑल ऑफ दीज। यहाँ पे थोड़ा सा हम डिटेल में देख लेते हैं। पेज मेकर मुख्य रूप से डेस्कटॉप प्रकाशन सॉफ्टवेयर के रूप में जाना जाता है। पेज मेकर में ऐसी विशेषताएं हैं जो वर्ड प्रोसेसिंग की अनुमति देता है। इसका उपयोग टेक्स्ट, इमेजेस और ग्राफिक्स के साथ जटिल पेज लेआउट बनाने के लिए किया जाता है।
वर्ड स्टार सबसे शुरुआती वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर एप्लीकेशंस में से एक है जो 1980 के दशक में पॉपुलर हुआ था। टेक्स्ट दस्तावेज बनाने और एडिट करने के लिए इसका व्यापक रूप से उपयोग किया जाता था। एम एस वर्ड माइक्रोसॉफ्ट द्वारा विकसित एक प्रसिद्ध वर्ड प्रोसेसिंग एप्लीकेशन है जिसका यूज टेक्स्ट दस्तावेज क्रिएट, फॉर्मेट और एडिट करने के लिए व्यापक रूप से किया जाता है। तो बेसिकली तीनों जो है वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है। अगर एग्जाम में तीनों में से एक सेलेक्ट करने का था तो हम एम एस वर्ड को चुनते क्योंकि ये सबसे पॉपुलर है। निम्न में से क्या एक वैध उपक्रम के रूप में मास्करेडिंग द्वारा क्रेडिट कार्ड नंबर और उपयोगकर्ता नाम पासवर्ड संयोजन जैसी गोपनीय जानकारी निकालने को संदर्भित करता है? Which of the following refers to extracting confidential information such as credit card numbers and username password combos by masquerading as a legitimate enterprise? तो सही उत्तर क्या होगा? बी, फिशिंग। अगर कोई मास्करेडिंग का मतलब है अपनी जो है इंफॉर्मेशन को छुपा लेना, मास्क पहनना, मुखौटा जो हो कहते हैं, तो इसके थ्रू अगर कोई किसी का credit card number, user name, password, इन सभी को चोरी करने का प्रयास करता है तो फिशिंग कहलाता है। इंटरनेट की तरह एक इंटरनेट की तरह क्या एक असुरक्षित नेटवर्क पर डेटा का सुरक्षित स्थानांतरण सुनिश्चित करता है? तो सही उत्तर होगा सी, क्रिप्टोग्राफी। क्रिप्टोग्राफी इंश्योर करता है secure transfer of data over unsecure network such as internet. Bharat में रेलवे के अंतर्गत सर्वप्रथम कंप्यूटरकृत आरक्षण व्यवस्था कहाँ लगाई गई? करेक्ट आंसर होगा ए, दिल्ली, या कह सकते हैं नई दिल्ली में। आधुनिक डिजिटल कंप्यूटर में किस पद्धति का उपयोग किया जाता है? Which method is used in modern digital computers? Correct answer होगा ए, बाइनरी नंबर सिस्टम का यूज मॉडर्न डिजिटल कंप्यूटर्स में होता है। पहला ग्राफिकल यूजर इंटरफेस किस कंपनी ने बनाया था? Which company created the first graphical user interface? Answer होगा डी, जीरोक्स। जंक ईमेल को डैश भी कहा जाता है, तो जंक ईमेल को स्पैम भी कहते हैं। मैन का पूर्ण रूप क्या है? MAN, M A N stands for. सही उत्तर होगा बी, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क।
दो कंप्यूटर नेटवर्क के बीच डेटा पैकेट को स्थानांतरित करने के लिए एक डैश का उपयोग किया जाता है। तो दिया गया है switch, router, browser, gateway. Answer होगा बी, राउटर। दो कंप्यूटर नेटवर्क के बीच डेटा को ट्रांसफ़र करने के लिए एक राउटर का यूज़ किया जाता है। एक डैश डिवाइस का उपयोग कई नोड्स को नेटवर्क से जोड़ने के लिए किया जाता है। तो यहाँ पे आपको दिया जाता है router, repeater, modem, hub. Answer D होगा हब। हब एक डिवाइस है जिसका यूज़ किया जाता है to connect multiple nodes to network. Network से नोड्स यानी कि कई कंप्यूटर को कनेक्ट करने के लिए हब डिवाइस का इस्तेमाल करते हैं। डैश एक ऐसा उपकरण है जो कंप्यूटर, प्रिंटर या कोई अन्य सर्वर जो किसी सर्वर से सेवाओं या संसाधनों का अनुरोध करता है। तो सबसे पहले हम लोग आंसर देखते हैं, तो आंसर होगा सी, क्लाइंट। क्लाइंट एक ऐसा डिवाइस है जो कंप्यूटर, प्रिंटर या कोई अन्य सर्वर जो किसी सर्वर से सर्विसेज या रिसोर्सेज को रिक्वेस्ट करता है सर्वर से। नेटवर्क में एक कंप्यूटर जिसे स्थानीय नेटवर्क के बाहर एक्सेस नहीं किया जा सकता है जब तक कि अनुमति नहीं दी जाती है, डैश कहा जाता है। A computer in a network that can not be accessed outside of the local network unless given permission is called. सही उत्तर होगा ए, इंट्रानेट। इंट्रानेट पे एक डिटेल वीडियो बनी है, आप उसे देख लीजिएगा, आपको ज़्यादा अच्छे से क्लियरिटी होगा इंट्रानेट से कौन-कौन से प्रश्न प्रीवियस ईयर में एग्जाम में देखे गए हैं, वो सभी चीज़ें हमने डिस्कस किया गया है। तो लिंक आपको आई बटन में मिलेगा। निम्नलिखित में से कौन इंटरनेट सेवा प्रदाता द्वारा दी जाने वाली सेवा नहीं है? Which of the following is not a service offered by an internet service provider? सही उत्तर बी होगा वेब एडमिनिस्ट्रेशन। ये इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर द्वारा सर्विस नहीं दी जाती है। Domain name registration, dial up access, internet access, तो ये सभी सर्विस जो है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर द्वारा ऑफर की जाती है। निम्नलिखित में से कौन सा द्वेषपूर्ण प्रोग्राम स्वचालित रूप से प्रतिकृत नहीं है? Which of the following malicious program do not replicate automatically? Answer होगा ए, ट्रोजन हॉर्स, जो एक मेलिशियस प्रोग्राम है जो ऑटोमेटिक रूप से रिप्लिकेट नहीं होता है।
निम्नलिखित में से कौन सा सूचना प्रौद्योगिकी की शब्दावली का भाग है? Which of the following is part of the terminology of information technology? Answer होगा डी, उपयुक्त सभी, यानी कि प्रोटोकॉल, लॉगिंग, आर्ची, ये सभी होते हैं। उस युक्ति को क्या कहा जाता है जो कंप्यूटर आउटपुट को टेलीफोन लाइनों पर प्रेषित करने के लिए रूपांतरित करती है? The device that converts computer output for transmission over telephone lines is called. Answer होगा सी, मॉडेम कहते हैं। एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो कंप्यूटर के डिजिटल सिग्नलों को एनालॉग स्वरूप में रूपांतरित करता है ताकि फ़ोन लाइन के द्वारा उनका संचार किया जा सके, इसे क्या कहते हैं? करेक्ट आंसर बनेगा ए, मॉडम कहते हैं। मॉडम एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो कंप्यूटर के डिजिटल सिग्नल्स को एनालॉग फॉर्मेट में कन्वर्ट करने करता है ताकि फ़ोन लाइन के द्वारा उनका जो है ट्रांसमिशन किया जा सके। निम्नलिखित में से कौन से समूह केवल इनपुट डिवाइस है? यहाँ पे आप देख सकते हैं ए, बी, सी और डी ग्रुप दिया गया है। बताना है कि किस ग्रुप में केवल इनपुट डिवाइस मेंशन है। तो आंसर देख लेते हैं। ए होगा mouse, keyboard, scanner, joystick, light pen, ये पांचों जो है इनपुट डिवाइस है। अनेक घरेलू उपकरणों में निर्मित छोटे और सस्ते कंप्यूटर किस प्रकार के होते हैं? Small and cheap computers built into several home appliances are of which type? तो आंसर होगा माइक्रो कंप्यूटर्स के टाइप के होते हैं। नेटवर्किंग सिस्टम में डीएचसीपी का पूर्ण रूप क्या है? What is the full form of DHCP in networking system? Correct answer होगा A, dynamic host configuration protocol. Computer memory में रहता है data, data remains in computer memory. तो आंसर होगा डी, प्रोग्राम। अब डिटेल में यहाँ पे देखते हैं। कंप्यूटर मेमोरी में डेटा प्रोग्राम रहता है। प्रोग्राम निर्देशों का एक समूह है जो कंप्यूटर द्वारा निष्पादित किया जाता है, यानी कि एग्जीक्यूट किया जाता है। रजिस्टर्स क्या होते हैं? सीपीयू के अंदर स्थित होते हैं और प्रोसेसिंग के दौरान अस्थायी रूप से डेटा को होल्ड करते हैं। बिट्स कंप्यूटर मेमोरी में डेटा का सबसे छोटा इकाई है जो जीरो और वन के रूप में होता है। बाइट्स एट बाइट्स का समूह होता है, एट बिट्स का समूह होता है एक बाइट, और यह डेटा को मेजर करने का कॉमन यूनिट है।
कंप्यूटर संक्षिप्त अक्षर केबी का सामान्यता पूर्ण रूप, कंप्यूटर एब्रीविएशन केबी का फुल फॉर्म क्या है ये बताइए। तो सही उत्तर सी होगा किलोबाइट। अगला प्रश्न है जेडीबीसी इसका सूचक है। जेडीबीसी सही उत्तर होगा जावा डेटाबेस कनेक्टिविटी। डीटीपी का पूर्ण रूप है, the full form of DTP is, answer होगा B desktop publishing. Microsoft Word उदाहरण है, Microsoft Word is an example of, तो ये एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल है। कंप्यूटर प्रिंटर किस प्रकार का डिवाइस है, ये भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। What type of device is a computer printer, तो प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है। इंटीग्रेटेड सर्किट चिप और आईसी पर किसकी परत होती है? Which layer is on the integrated circuit और आईसी चिप, तो आंसर बनेगा ए सिलिकॉन। अब देखिए यही प्रश्न एग्जाम में इस टाइप से भी पूछा गया है। कंप्यूटर में आने वाले, कंप्यूटर में उपयोग आने वाली आईसी चिप किससे बनी होती है? इंटीग्रेटेड सर्किट्स और IC chips used in computers are made with dash, तो ये किससे बनी होती है? तो आंसर क्या होगा बी सिलिकॉन। निम्नलिखित में से कौन सी इकाई बैंडविड्थ को मापने के लिए है? Which of the following is a unit for measuring bandwidth, तो आंसर बनेगा डी बीट्स। वायरलेस या बेतार संचार में बेस स्टेशन जिस केंद्रीय हब से जुड़ा होता है कहलाता है। In wireless communication the base station is connected to the central hub called, तो आंसर होगा बी एम एस पी, जिसका फुल फॉर्म है mobile switching centre. File F T P के लिए मूल विनिर्देश अभय भूषण द्वारा लिखा गया था और प्रकाशित किया गया था। सही उत्तर होगा डी 16 अप्रैल 1971। फाइल एफटीपी के लिए ओरिजिनल स्पेसिफिकेशन जो है अभय भूषण के द्वारा लिखा गया था और पब्लिश हुआ था 16 अप्रैल 1971 में। डैश एक क्लाइंट सर्वर एप्लीकेशन है जो इंटरनेट पर प्रत्येक होस्ट को एक विशिष्ट यूजर फ्रेंडली नाम से पहचानता है। करेक्ट आंसर बनेगा B DNS. Full form है डोमेन नेम सिस्टम। ये एक क्लाइंट सर्वर एप्लीकेशन है जो इंटरनेट पर ईच होस्ट को आइडेंटिफाई करता है एक यूनिक यूजर फ्रेंडली नेम से। निम्नलिखित में से कौन सा डेटा पैकेट का हिस्सा नहीं है? सही उत्तर बनेगा बी, डेटा पैकेट का समय एवं तिथि। ये डेटा पैकेट का हिस्सा नहीं होता है। डेटा पैकेट का हिस्सा क्या होता है? Sender's IP address, identify number of the data packet, header to identify the data packet, data packet. तो ये सभी डेटा पैकेट के पार्ट होते हैं। Time and date of data packets ये नहीं होता है। सबसे पहले हाइपर टेक्स्ट सॉल्यूशन मेमेक्स किसके द्वारा लिखा गया? आंसर है ए, वेनेश्वर बूस के द्वारा। विभिन्न संस्करण यानी कि विभिन्न प्रोसेसिंग इकाइयों पर एक संचालन करना क्या कहलाता है? Performing operations on different processing units simultaneously is called as. Answer बनेगा बी, पैरेलल प्रोसेसिंग कहते हैं। निम्न में से कौन सा ईमेल से संबंधित शब्द नहीं है? तो ईमेल से संबंधित शब्द पावर पॉइंट नहीं है। इनबॉक्स, सेंडर, रिसीवर ये सभी ईमेल से रिलेटेड हैं। R S two three two serial connector bus में डैश हैं। तो आर एस दो सौ बत्तीस सीरियल कनेक्टर बस में 25 पिन होते हैं। यहाँ पे देखिए R S two three two connector, जिन्हें डी बी ट्वेंटी फाइव कनेक्टर के नाम से भी जाना जाता है, इसमें आमतौर पर 25 पिन होते हैं। इन पिन का इस्तेमाल कई तरह के कामों के लिए किया जाता है, जैसे डेटा ट्रांसमिट करना और प्राप्त करना, हैंड शेकिंग सिग्नल को कंट्रोल करना और कनेक्टेड डिवाइस को पावर देना। एम एस वर्ड में हैंगिंग इंडेंट क्या है? In M S Word what is hanging indentation? तो आंसर बनेगा ए, पैराग्राफ की दूसरी और उसके बाद की सभी रो को रो की इंडेंटेशन वैल्यू पहली रो से अधिक होती है। हम निम्नलिखित किस विकल्प की मदद से एम एस वर्ड एप्लीकेशन को बंद करते सकते हैं? We can close M S Word application with the help of. Answer बनेगा ए, फाइल मेन्यू में जाकर क्लोज सब मेन्यू का चयन करके हम एम एस वर्ड एप्लीकेशन को बंद कर सकते हैं। अगर आप स्टेटस बार में मौजूद क्रॉस बटन को क्लिक करते हैं तो इससे एम एस वर्ड एप्लीकेशन बंद नहीं होता है, क्योंकि स्टेटस बार में क्रॉस बटन नहीं होता है, ये टाइटल बार के राइट कॉर्नर में होता है।
अल्ट प्लस एफ थ्री दबाकर भी आप एम एस वर्ड एप्लीकेशन को क्लोज नहीं कर सकते हैं, अल्ट प्लस एफ फोर से होता है। फाइल मेन्यू में जाकर एग्जिट सब मेन्यू का चयन करके भी आप एम एस वर्ड एप्लीकेशन को बंद नहीं कर सकते हैं, क्योंकि अभी लेटेस्ट वर्जन जो है उसमें एग्जिट सब मेन्यू दिया ही नहीं गया है। निम्नलिखित में से कौन सी कंप्यूटर कीबोर्ड में टॉगल मोड में कार्य करती है? In which of the following keys work in a toggle mode in a computer keyboard? तो आंसर होगा कैप्स लॉक की कंप्यूटर में टॉगल मोड में कार्य करती है। यहाँ पे देखिए, टॉगल की का उपयोग किसी फंक्शन को ऑन या ऑफ करने या दो फंक्शंस के बीच स्विच करने के लिए किया जाता है। कैप्स लॉक की, नंबर लॉक की और स्क्रॉल की टॉगल कीज के एग्जाम्पल्स हैं। एक ही समय पर दोनों दिशाओं में डेटा भेजने के लिए कौन सी डेटा संचार विधि प्रयुक्त की जाती है? तो इस टाइप का भी हमने प्रश्न देखा है प्रीवियस वीडियोस में। आंसर क्या बनेगा बताइए। डी होगा फुल डुप्लेक्स। फुल डुप्लेक्स एक ही समय में दोनों डायरेक्शन से डेटा सेंड करने की जो है कम्युनिकेशन मेथड है। कंप्यूटर के डेटा सीपीयू से परिधि यंत्रों को अंतरण किसके माध्यम से प्राप्त किया जाता है? The transfer of the data from a CPU to peripheral devices of a computer is achieved through. तो ये अचीव किया जाता है कंप्यूटर पोर्ट्स के द्वारा। लोकल एरिया नेटवर्क में निम्न में से किस पद का प्रयोग नहीं किया जाता है? आंसर होगा सी, मॉडेम का प्रयोग लोकल एरिया नेटवर्क में नहीं होता है। इंटरनेट कार्ड जिसे शॉर्ट में निक कहते हैं, कंप्यूटर केबल, इन सभी का यूज लोकल एरिया नेटवर्क में होता है। मॉडेम का उपयोग आमतौर पर वाइड एरिया नेटवर्क यानी कि वैन या इंटरनेट कनेक्टिविटी के लिए किया जाता है, ना कि लोकल एरिया नेटवर्क के लिए। लोकल एरिया नेटवर्क में कंप्यूटर, इंटरफेस कार्ड और केबल का उपयोग किया जाता है। प्यूमा औद्योगिक रोबोट को नियंत्रित करने के लिए उपयोग की जाने वाली वी ए एल भाषा का पूर्ण रूप क्या है बताइए। The full form of V A L language used to control Puma industrial robots is. तो आंसर होगा ए, वेरिएबल असेंबली लैंग्वेज। और आज का लास्ट प्रश्न है, सीडी का आकार कैसा होता है? What is the shape of a CD? तो सीडी का आकार गोल होता है, जिसे कहते हैं सर्कुलर होता है, इस टाइप का। एक प्रश्न जिसका उत्तर आपको कमेंट में लिख के बताना है, कौन सा डेटा केवल, कौन सा डेटा केवल थोड़े समय के लिए स्टोर करता है, which stores data only for a short period of time. तो दिया गया है DVD, hard drive, RAM, ROM. Correct answer comment में लिख के बताइए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल पे नए हैं तो SUBSCRIBE किए बगैर मत जाइएगा।